नमसकार दोस्तों मैं आप सभी का चिरपरीचित दोस्त उपस्तित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहधी महत्व पूर्ण चैहनकारी को ले कर गए जी हाँ आप सभी जानते हैं कि जब भी हमारे जोडों में दर्द हो जाता है तो बहुत सारी परिशानियों का हमें सामना करना पड़ता है और खास करके बढ़ती उम्र के साथ ही समस्या हो ही जाती है आज कल ये एक आम समस्या बन गई है किसी के घुटनों में, किसी की पीठ में, किसी की बैकबोन की प्रोब्लेम, बहुत सारे लोगों को दर्द की समस्या रहती है जोडों की तो कैसे हम इन से निजात पा सकते हैं, क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिएं, क्यूंकि किन गलतियों की बज़े से ये दर्द होते हैं, ये भी जानना बहुत जरूरी है, कैसे हमें इन सब से निजात मिल सकती है, इसी से रिलेटेड आज का हमारा ये वाई सोबर है आप कभी कभी घुटनों के दर्द की वजह से पूरा पैर दर्द करने लग जाता है। जोडों का दर्द हमें पैरों के घुटनों, कुहनियों, गरदन, बाजों और कुल्धों में हो सकता है। जब किसी जोड में उपसित भंग हो जाती है तो हड़िया एक दूसरे से रगर खाने लग जाती है इससे सूजन, डर्द, एठन, उत्पन होती है आईए जानते हैं सबसे पहले तो जोड़ों के दर्द के कारण के बारे में हड्डियों में मिनरल यानि की खनीज की कमी का होना अर्थराइटिस, साइटी का, काल्टिलेज का घिस जाना, खून का कैंसर होना, उम्र बढ़ने के कारण हड्डियों में मिनरल की कमी होना अब इसके लक्षनों को जानते हैं कि कैसे जानेंगे हम कि हम इस विमारी के गिरफ्त में आ गये हैं या आने लगे हैं हड्डियों और जोड़ों के दर्द के लक्षनों के बारे में जानते हैं, चलने, खड़े होने, हिलने, डोलने और यहां तक की आराम करते समय भी दर्द होना सूजन और क्रेप्टिस चलने पर या गती करते समय जोडों का लौक हो जाना जोडों का कड़ापन खास कर सुबह में या यह पूरे दिन रह सकता है मरोड, वेस्टिंग और फेसिकुलेशन अगर बुखार, ठकान और वजन घटने जैसे लक्षन हो तो कोई गंभीर अंदुरूनी या संक्रामक बिमारी हो सकती है आपको डॉक्टर से बात करनी चाहिए अब हम आपको वो नुस्खे बता रहे हैं जिसके सहारे आप अपने जोडों के दर्द से छोटकारा पा सकते हैं सबसे पहले तो हल्दी और अदरक की चाह हल्दी और अदरक दोनों ही इंटे इंफ्लामेंटरी गुनों से भरपूर होते हैं और ये दोनों हमें जोडों के दर्द से भी छुटकारा दिला सकते हैं, दो ग्लास पानी आपको इसके लिए चाहिए होगा, आधा चमच अदरक पाउडर चीहे होगा और आधा चमच हल्दी पाउडर चीहे होगा आपको, आप शहद भी ले सकते हैं मिठा के जगा पर, चीनी को 10-15 मिनट तक आग पर रहने दीजिए, इसके बाद इसमें आप शहद भी डाल सकते हैं, और इस काड़े का आनंद आप दिन में दो बार ले सकते हैं, एक दिन में दो बार सेवन करेंगे, तो आप देखेंगे कि आपके लिए बहतर रिजल्ट नजर आने लगे हैं, और करसुं के तेल या नारियल के तेल से हल्के हाथों से करना चाहिए. लेसुं से जोड़ों के दरद का इलाज कैसे करेंगे? आईये जानते हैं. लेससुं की दस कलियों को 100 गराम पानी एवं 100 गराम दूध में मिलाकर पकाएं, पानी जल जाने पर लेसुं खाकर दूध पीने से दर्द में लाब होता है दो सो पचास मिली लीटर दूद एवं उतने ही पानी में दो लहसुन की कलियां एक एक चमच सोट और हरड तथा एक एक चमच दालचिनी और छोटी इलाइची डाल कर पकाएं पानी जल जाने पर वहीं दूद पी जाएं आपको लाब होगा लहसु की दो कलियां रोज सुबह खाली पेट खाएं सरसों के तेल में लहसुन की कलियां डाल कर भून लें और दिन में दो बार दर्द प्रभावित हिस्से पर इसका लेप लगाएं तथा मालिश करें इससे इस विधी से आपको बहुत लाब प्राप्त होगा आपके जोडों के दर्द में आपको रहत मिलेगी इसके बाद लाल मिर्च पाउडर का प्रयोग जिहां जोडों के दर्द के इलाज के लिए लाल मिर्च का भी प्रयोग किया जाता है लाल मिर्च का पाउडर भी जोडों के दर्द से रहत दिला सकता है आपको एक कप नारियल के तेल को गर्म करने के बाद उसमें दो चमच लाल मिर्च पावडर के डाल दीजिए और इस मिश्रण को दर्द से प्रभावित जगह पर 15-20 मिनट लगा कर रखिए ये वीध आपके लिए काफी लाफदाई साबित होगी जिहां इसके अलवा निरगुंडी से जोड़ों के दर्द का इलाज निरगुंडी के पतों का 10-40 मिली लिटर रस लेने से अथवा सेकी हुई मेथी का कपरचन चुन 3 ग्राम सुबह शाम पानी के साथ लेने से वात रोग में लाव होता है यह मेथी वाला प्रयोग घुटने के वात रोग में भी लावदायक है साथ में बजरासन करें तो आप के लिए और ज्यादा लाफकारी साबित होगा जिहां दोस्तों देखा आप सभी ने हम आप सभी के लिए जो आज और शधियां लाए थे यह जोडों के दर्द से रिलेटर थी क्योंकि आप बहुत सारी लोगों को इसकी समस्या होने लगी है तो आप इससे छुटकारा पान अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बहुत ही महतोपून जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों